अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है भाई खैरियत से होंगे। तो आज जो है वो हमने क्या पढ़ना है, components of computer based information system, जिसे हम सी बी आई एस भी कहते हैं, ठीक है। सी बी आई एस, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ सी बी आई एस। हाँ, C stand for computer, B stand for based, I stand for information, S stand for system. वो कौन कौन से कंप्यूटर के कंपोनेंट हैं जो कि इंफॉर्मेशन को या तो कलेक्ट करते हैं, या तो इंफॉर्मेशन को सेंड करते हैं, या तो इंफॉर्मेशन पे काम करते हैं। देखो भाई, हम पहले ही पढ़ चुके हैं डेटा और इंफॉर्मेशन क्या है। अगर याद नहीं है, अभी थोड़ी देर पहले वीडियो डाली है, देख लेना। लेकिन फिर भी उसमें समझ नहीं आ रहा तो अभी दोबारा बता देता हूँ कि भाई कुछ मालूमात मैंने आपको दे दी। स्टूडेंट ए, यहाँ पर बस एक मिनट लूँगा, ज़्यादा नहीं। Student A, student B, student A tenth class में पढ़ता है, स्टूडेंट बी टेंथ क्लास में पढ़ता है, स्टूडेंट सी टेंथ क्लास में पढ़ता है। अब इंफॉर्मेशन क्या होगी? इंफॉर्मेशन ये होगी कि ये तीनों सेम क्लास में पढ़ते हैं। डेटा क्या था कि स्टूडेंट ए भी टेंथ क्लास में पढ़ता है, स्टूडेंट बी भी टेंथ क्लास में पढ़ता है, स्टूडेंट सी भी टेंथ क्लास में पढ़ता है। अब उस डेटा से कुछ मालूमात हासिल करना कि भाई इन तीनों में क्या चीज़ सिमिलरिटीज़ हैं, क्या डिसिमिलर है। तो तीनों में सिमिलरिटीज ये है कि तीनों स्टूडेंट हैं और तीनों ही आपके पास टेंथ क्लास में पढ़ते हैं, और डिसिमिलरिटीज कोई नहीं बताई मैंने आपको। तो ये इंफॉर्मेशन है, ठीक है। डेटा मालूमात है, उस मालूमात में क्या सेम है, क्या चीज़ सेम नहीं है, ये इंफॉर्मेशन है, ठीक है। ये मैंने आसान कर दिया थोड़ा सा, ठीक है। तो ये याद रखना, बस इतना ही देर में समझाना लगेगा। भाई एक बात याद रखना, कंप्यूटर डेटा और इन्फॉर्मेशन पे ही काम करते हैं। अगर कंप्यूटर में से डेटा और इन्फॉर्मेशन हटा दिया तो फिर बस वो डब्बा है जिससे आप फुटबॉल भी नहीं खेल सकते, क्योंकि जब उस पर पाँव मारोगे तो कांच पाँव पे लगेगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, क्योंकि वो जो इतना बड़ा आपके पास सीपीयू सिस्टम आ रहा है ना आजकल, core I five, core I six और ये सेवन एट नाइन, ये जितना भी है, ये सब क्या काम कर रहा है, जो डेटा आप उसे देते हो उस डेटा को जल्दी से प्रोसेस कर कर इंफॉर्मेशन हासिल करता है उससे, और फिर काम परफॉर्म करता है। फॉर एग्जाम्पल समझ लो, ये मैंने बी दबाया कीबोर्ड पर, कीबोर्ड है मेरे पास, ठीक है, मेरे पास कीबोर्ड है, मेरे पास कीबोर्ड पर मैंने क्या दबा दिया, बी। अब ऐसा हो सकता है कि ये जो कीबोर्ड पे मैंने बी दबाया है, मॉनिटर पे सी आ जाए लिखा हुआ। ये मॉनिटर पर जो आया वो सी लिखा हुआ है, ये कंप्यूटर का मॉनिटर है, ठीक है, अच्छा वाला मॉनिटर है, ये थोड़ा सा टेढ़ा है। तो ये कीबोर्ड पे मैंने लिखा है इसको, ठीक है। तो कीबोर्ड पे मैंने क्या लिखा है, बी। ऐसा हो सकता है कि मॉनिटर पे M O N I T O R monitor पर ये सी लिखा हुआ है, ऐसा कभी नहीं होगा, करके चेक कर लेना। या अगर ऐसा हो सकता है कभी कि आप मोबाइल पे मैसेज लिखो आई मिस यू और वो चला जाए आई हेट यू, ऐसा भी कभी नहीं हो सकता। हो जाए तो आप फिर नया मोबाइल खरीद लोगे। तो भाई ये याद रखना कि ये जो आपने बी दबाया ना, ये एक डेटा था जो कंप्यूटर में गया और उस डेटा को कंप्यूटर ने, सीपीयू ने प्रोसेस किया कि भाई जो यूज़र है उसने बी दबाया है, तो मॉनिटर पे वो फ़ौरन से इंफॉर्मेशन भेजेगा कि बी शो करो, तो मॉनिटर पे भी बी लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। तो ये छोटा सा काम जो है वो परफॉर्म हो रहा होता है, जो कि मैंने आपको बताया कि आप अगर यहाँ बी दबा रहे हो तो वहाँ भी बी हो जाए। अब कौन-कौन सी ये डिवाइसेस हैं कंप्यूटर के अंदर जो कि डेटा को हासिल करती हैं और इंफॉर्मेशन को या तो प्रोसेस करती हैं या तो उसको जो है वो दिखाती हैं मॉनिटर पर। कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कंप्यूटर में? तो सबसे पहले तो भाई आपके आउटपुट डिवाइस, देखो यहाँ पर हम कीबोर्ड की बात नहीं करेंगे, सीधा आउटपुट डिवाइसेस की बात करेंगे और इनपुट डिवाइसेस की बात करेंगे। इनपुट डिवाइसेस कीबोर्ड, ठीक है, तो कीबोर्ड को डायरेक्ट नहीं गिनेंगे, इनपुट डिवाइस क्या क्या गिनेंगे। अब इनपुट डिवाइस में बहुत सारी डिवाइसेस आ गई, कीबोर्ड आ गया, स्कैनर आ गया और इसी की तरह से जॉयस्टिक आ गई, और दूसरी चीज़ें आपके पास जो है वो कीबोर्ड में आ जाती हैं। चलो अब पढ़ लेते हैं। तो पांच आपके पास पांच आपके पास वो हिस्से हैं जो कि कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन पे काम करते हैं, जो कि कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन पे काम करते हैं, यानी इंफॉर्मेशन को या तो आगे भेज रहे होते हैं, या तो इंफॉर्मेशन को हासिल कर रहे होते हैं, या तो इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोसेस कर रहे होते हैं। हासिल करना, प्रोसेस करना एक ही बात है, ठीक है। अब सबसे पहले आते हैं हार्डवेयर, हार्डवेयर मशीनरी। भाई हार्डवेयर मशीनरी में कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो इंफॉर्मेशन के लिए काम करती हैं? सिंपल सी बात है, आपका कीबोर्ड, आपका माउस, आपका स्कैनर, ये क्या करते हैं, ये डेटा को भेजते हैं, यानी इंफॉर्मेशन के लिए काम करते हैं ना। अगर ये कीबोर्ड से आपका डेटा ही नहीं जाएगा तो फिर इंफॉर्मेशन कहाँ से आएगी? फॉर एग्जाम्पल ना आपके पास माउस है ना कीबोर्ड है, लेकिन बेहतरीन आपके पास सीपीयू है और बेहतरीन आपके पास मॉनिटर है, दुनिया का बेहतरीन मॉनिटर, दुनिया का बेहतरीन आपके पास सीपीयू है, लेकिन ना माउस है ना कीबोर्ड है, तो अब किस काम का? मुझे बताएं आपके किस काम का है वो, मेरे किस काम का, ये चला किसी के भी किस काम का है वो, जब उसके अंदर ना 300 वाला माउस है ना 300 वाला कीबोर्ड है। वो खुद 3 लाख रुपए का सिस्टम है, लेकिन ना 300 वाला माउस है ना 300 वाला कीबोर्ड है, टच भी नहीं कर सकते। अब बताएं किस काम का? तो आपका जवाब होगा बेकार है सर, ये तो फिर 300 का, 3 लाख का क्या 30 रुपए का भी नहीं है हमारे लिए। तो, तो बिल्कुल वही 300 रुपये वाला माउस कितना इंपॉर्टेंट है, 300 रुपये वाला कीबोर्ड कितना इंपॉर्टेंट है, आपको जब पता चलता होगा जब आप गेम खेलते होंगे और कीबोर्ड में कोई बटन काम नहीं करता होगा। जब कोई बटन कीबोर्ड में काम नहीं कर रहा तो इसका क्या मतलब है कि यहाँ से डेटा नहीं जा रहा है किधर, आपके सीपीयू को। तो जब सीपीयू को डेटा ही नहीं जा रहा तो वो कोई उसमें से इंफॉर्मेशन नहीं निकालेगा, तो फिर काम नहीं होगा, ठीक है। तो हार्डवेयर मशीनरी, हार्डवेयर इस मशीनरी, हार्डवेयर मशीन्स हैं आपके पास, यानी कीबोर्ड हो गया, ये माउस हो गया, ये स्कैनर्स हो गया। अब ये देखो क्या लिखा, दीज कंप्राइजेस, यानी इसमें शामिल है सीपीयू। अच्छा हाँ, हार्डवेयर में याद रखना सीपीयू भी शामिल है आपका, हार्डवेयर सीपीयू भी एक हार्डवेयर डिवाइस है, ठीक है, याद रखना सीपीयू एक हार्डवेयर डिवाइस है। सीपीयू आपके पास यहाँ पर हार्डवेयर डिवाइस है and it supports hardware input output storage and communication devices are examples of essential equipment. तो आपके पास कंप्यूटर में हार्डवेयर में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं वो जो कि आपके इंफॉर्मेशन को आगे भेजती हैं। अब आपके इंफॉर्मेशन को आगे कौन भेज रहा है, ये राउटर्स, ये जो नेट के राउटर्स लगे होते हैं ये भी आपके काम के लिए हैं इंफॉर्मेशन को आगे भेजने के लिए। इसी तरह से आपका मॉनिटर, ठीक है, आपकी स्टोरेज, अब, अब यह बोलोगे स्टोरेज जो होती है यानी जो ये आपकी हो गई यूएसबी हो गई, ये आपकी हार्ड ड्राइव हो गई। ये क्यों ज़रूरी है इन्फॉर्मेशन में? भाई आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सेफ कहाँ होगी? आप कॉपी पे तो लिखते नहीं हो, ना ही किसी पेज पे लिख के रख रहे हो, आप तो उसको सेव करा रहे हो कंप्यूटर में, तो वो कहाँ सेव हो रही है? वो सेव हो रही है हार्डवेयर में जाकर, वो सेव हो रही है आपके पास, यानी हार्डवेयर स्टोरेज में जाके सेव हो रही है। या तो प्राइमरी स्टोरेज में सेव हो जाएगी या तो सेकेंडरी स्टोरेज में। प्राइमरी स्टोरेज क्या है भाई आपके पास? प्राइमरी स्टोरेज आपके पास हो गई है रैम, रोम, कैच, ठीक है, ये आपके पास रजिस्टर, ये प्राइमरी स्टोरेज हो गई। सेकेंडरी स्टोरेज यानी जो आप यूएसबी लगा रहे हो, हार्ड ड्राइव लगा रहे हो, फ्लॉपी डिस्क लगा रहे हो, सीडी ड्राइव लगा रहे हो, इन सब में आपकी डेटा और इंफॉर्मेशन स्टोर होते हैं। सॉफ्टवेयर, अब सॉफ्टवेयर नहीं होगा तो आपका डेटा इंफॉर्मेशन में बदलेगा ही नहीं, क्योंकि उसको पता ही नहीं होगा मैंने इस डेटा के साथ करना क्या है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इंजीनियरिंग नहीं पढ़ी, चलो इंजीनियरिंग पे नहीं जाते हैं, डॉक्टरी नहीं पढ़ी, आसान हो जाएगा। अगर आपने डॉक्टरी नहीं पढ़ी तो क्या आप किसी मरीज़ का इलाज करेंगे? अगर करते हुए पकड़े गए तो वो मरीज़ भी जो है वो आपको बुरा भला बोलेगा और आपको दुनिया भी बुरा भला बोलेगी, है ना। तो इसी तरह से अगर सॉफ्टवेयर ही नहीं है, हमारे को पता ही नहीं है कि उस डेटा के साथ करना क्या है, तो फिर हमारा डेटा इंफॉर्मेशन में बदलेगा ही नहीं। तो हमारे को सॉफ्टवेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सॉफ्टवेयर क्या है? सॉफ्टवेयर हमारे पास कुछ इंस्ट्रक्शंस के कोड्स होते हैं जो कि हमारी प्राइमरी मेमोरीज में सेव होते हैं। अगर आप चाहें तो उसे आप सेकेंडरी मेमोरीज में भी सेव कर सकते हैं सॉफ्टवेयर को। Software include computer application, they tell the C B I S. ये सी बी I S यानी कंप्यू-, ये C B I S, computer based information system को बताते हैं कि आपने काम कैसे करना है, ठीक है। ये नहीं होंगे तो कंप्यूटर काम नहीं करेगा। अब कंप्यूटर आपने, मैं उम्मीद करता हूँ अच्छा पढ़ा होगा तो ये आपको पता समझ में आ रही होगी, लेकिन फिर भी मैं एसेंशियल समझा रहा हूँ, ठीक है, तो याद रखना। अच्छा डेटा, अब भाई देखो डेटा ही नहीं है तो फिर तो इन्फॉर्मेशन आ ही नहीं सकती। फॉर एग्जाम्पल इंफॉर्मेशन है बिरयानी, डेटा है राइस, बेटा हो जाएगा ये तो, तो डेटा है डेटा, डेटा क्या है राइस, ठीक है। इंफॉर्मेशन क्या है बिरयानी। मैं चाह रहा हूं मुझे बिरयानी खानी है, तो आप मुझे क्या बोलोगे? चलो आप चाहे गर्ल हो या चाहे मेरी बहन हो या मेरे भाई हो, मैं आपको बोल रहा हूँ मुझे बिरयानी खानी है, बस बस खत्म बात। तो आप क्या मुझे बोलोगे? अगर पकी हुई है तो चलो खिला दोगे, लेकिन कुछ भी नहीं है आपके पास। आप मुझे, मैंने बोला भाई मुझे बिरयानी खानी है, तो आप क्या बोलोगे? राइस, राइस तो लाएं। सिर्फ यहाँ पर राइस से बिरयानी नहीं बनेगी, लेकिन ये एक मेन हिस्सा है राइस, है ना, इसके बगैर बिरयानी तो नामुमकिन है। तो मैं बोल रहा हूँ मुझे बिरयानी खानी है, बिरयानी क्या है इन्फॉर्मेशन, तो आप क्या बोलोगे? राइस, चावल का है, चावल के बगैर तो बिरयानी नहीं बनेगी। तो इसी तरह से अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डेटा तो होना चाहिए। अगर इन्फॉर्मेशन हासिल होगी जब ही जब ही डेटा होगा। यानी अगर ब-, अब देखो हम कराची वाले हैं, हमें तो बिरयानी का पता है क्या हिसाब किताब है, तो बिरयानी दूंगा ना एग्जाम्पल में तो बात भी समझ में आ जाएगी। भूख लग रही है तो वीडियो रोक के खाना खा लो, ठीक है, बिरयानी अगर बनी है तो खा लो, ठीक है। अभी आज मेरे घर पे तो नहीं बनी है, अगर बाहर से मंगवा सकते हैं तो मंगवा लें।
ये हमारे लिए, ठीक है। तो देखो भाई, अगर आपको बिरयानी चाहिए तो चावल तो होने चाहिए, इसी तरह से अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डेटा तो होना चाहिए। बात अब समझ में आ गई होगी, ज़्यादा कोई इसे लंबा चौड़ा नहीं करता है। Program utilize data to provide help for information, समझ में आई ना बात। प्रोग्राम्स जो है वो डेटा को यूटिलाइज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, इंफॉर्मेशन निकालते हैं। डेटा क्या है? चंद मालूमात है। इंफॉर्मेशन क्या है? उस मालूमात में क्या चीज़ सिमिलरिटीज़ है, क्या डिसिमिलरिटीज़ है, क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। इट माइट बी फ्रेज। अच्छा याद रखना, डेटा सिर्फ नंबर में नहीं होता। अक्सर फिजिक्स के स्टूडेंट्स हैं आप और मैं, तो क्या बोलते हैं, डेटा यानी नंबर, ठीक है। लेकिन याद रखना न्यूमेरिकल में भी आपको ये बताया जा रहा होता है कि गाड़ी इस तरफ जा रही है, गाड़ी उस तरफ जा रही है, आपकी वेलोसिटी नेगेटिव है, वेलोसिटी पॉजिटिव है। तो यानी डेटा सिर्फ नंबर्स नहीं होते, नंबर्स भी हो सकते हैं, फ्रेसेस भी हो सकते हैं। जैसे कि वो मैंने बताया ना, उनमें क्या सिमिलरिटीज़ थी, उनकी एज क्या सिमिलरिटीज़ थी डेटा समझाते वक्त। तो डेटा नंबर भी हो सकता है, फ्रेज भी हो सकता है, पिक्चर्स भी हो सकती हैं डेटा, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने आपको कुछ पिक्चर दे दी, एक डेटा दे दिया, अब इससे इन्फॉर्मेशन क्या होगी, पिक्चर देख के बताओ कहाँ की है, ये आप, आप बता दोगे तो ये इन्फॉर्मेशन हो जाएगी, ठीक है। फिगर्स, कोई भी ड्राइंग व्राइंग चीज़ें, ठीक है, स्पेशल सिग्निफिकेंस, कोई और भी ख़ास चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। और तो ये चिप विप में जा रही होती हैं सब। अच्छा प्रोसीजर, फिर बिरयानी पर आ जाओ, लगता है आज बिरयानी खानी ही पड़ेगी मंगा के। तो भाई देखो प्रोसीजर क्या है, अगर आपको प्रोसीजर नहीं आता तो क्या बना लोगे बिरयानी? फिर तो खिचड़ी भी नहीं बनेगी मेरे ख्याल से। भाई मुझे, मुझे खिचड़ी खानी है, सॉरी मुझे बिरयानी खानी है। आपको प्रोसीजर तो आता ही नहीं है। अच्छा procedure D U R E S, ठीक है, प्रोसीजर, प्रोसीजर देखो ये डी आता है, एस नहीं आता, टी नहीं आता। प्रोसीजर, मुझे बिरयानी खानी है, मुझे भूख लग रही है बस, अब तो वाकई लग रही है <laughs> क्योंकि मैं काफ़ी देर से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, इसलिए। ये एक फेस टाइप नहीं बन गया, कोई चेहरा टाइप नजर आ रहा होगा ऐसे। चलो भाई, ये उसका माउथ, ये उसकी आंखें। अच्छा चलो भाई मुझे बिरयानी खानी है, लेकिन आपको तो प्रोसीजर आता ही नहीं है। अब बन जाएगी बिरयानी, चाहे चावल भी ला दिए, सारे मसाले ला दिए, दुनिया का बेहतरीन ज़ाफ़रान भी दे दिया बिरयानी में डालने के लिए। ज़ाफ़रान सबसे महंगा मसाला, किंग ऑफ द स्पाइस क्या है? ज़ाफ़रान। King of the fruit mango, king of the vegetable potato आलू, किंग ऑफ द स्पाइस ज़ाफ़रान, वो भी डालते हैं कुछ लोग। अब पता है आपको बिरयानी तो बिरयानी है ना, ये मुग़ल दौर से आ रही है बिरयानी, तो इसलिए उसमें ज़ाफ़रान भी डालते हैं कुछ लोग। ये रंग के लिए होता है, जायका तो मुझे इसका नहीं पता क्योंकि मैंने कभी ये ज़ाफ़रान खाया नहीं, सिर्फ देखा है भाई फूड ब्लॉगिंग में। मैंने आपको दे दिया बिरयानी के लिए ज़ाफ़रान, खड़ा मसाला, गरम मसाला, नमक, मिर्चें, अदरक, लहसुन, चावल, बिरयानी के लिए चिकन का गोश्त, बीफ का गोश्त और और कौन सा गोश्त दे सकता हूँ, हाँ मटन, गाय का गोश्त, बकरे का गोश्त, मुर्गी का गोश्त, सारे गोश्त ला दिए जिससे बिरयानी बना सकते हो आप, ठीक है। चलो यहाँ पर आपको महंगा तरीन गोश्त भी ला दिया मैंने, महंगा तरीन गोश्त बकरे का होगा, ठीक है, ऊँट का भी गोश्त ला दिया, लेकिन बिरयानी नहीं मिली, बिरयानी बनी नहीं, मिली नहीं रही। आपको पता ही नहीं है कि चावल के साथ क्या करना है, मसालों के साथ क्या करना है, तो बिरयानी कहाँ से आएगी? बिल्कुल इसी तरह से अगर डेटा का किस तरह से प्रोसीजर होगा इंफॉर्मेशन में जाने का ये पता ही नहीं है तो फिर इंफॉर्मेशन मिलेगी ही नहीं, ठीक है। अगर आपको डेटा को किस तरह से इंफॉर्मेशन निकालनी है डेटा से, अगर ये नहीं पता तो इंफॉर्मेशन नहीं निकलेगी। तो वो क्या जो पता नहीं है वो प्रोसीजर है आपके पास। अगर प्रोसीजर आपको नहीं आता डेटा से इंफॉर्मेशन निकालने का तो डेटा से इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी। जिस तरह से चावल से बिरयानी नहीं मिल सकती ना, इसी तरह से, क्योंकि भाई चावल से तो आप सादे चावल भी बना सकते हो, खिचड़ी भी बना सकते हो, पुलाव भी बना सकते हो, आप जो है वो दाल चावल भी बना सकते हो, बहुत कुछ बना सकते हो चावल से, लेकिन बिरयानी नहीं बना सकते जब तक आपको प्रोसीजर नहीं पता। इसी तरह से डेटा से इंफॉर्मेशन नहीं निकाल सकते जब तक आपको तरीक़ेकार नहीं पता कैसे होता है काम। चलो आज बिरयानी ने बड़ी मदद कर दी। अब पीपल सबसे बड़ी बात भाई, चलो अब देखो अब फिर बिरयानी आ गई यहाँ पर, <laughs> लगता है आज बिरयानी लेनी ही पड़ेगी। अच्छा भाई people, people P E O P L E, people, चावल भी आ गए, सारे मसाले भी आ गए, गोश्त भी आ गए, बिरयानी भी बन गई, लोग ही नहीं है। शादी करी, चलो शादी शादी करी हमने, मैंने कर ली, चलो शादी करी मैंने, लोग ही नहीं आए, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन लोग ही नहीं आए तो फिर क्या फ़ायदा? वो जो मैंने शादी के खाना बनाया था वो किसको खिलाऊंगा? सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है भाई, एग्जाम्पल अक्सर ऐसी होती हैं, थोड़ी बिल्कुल समझ में आने वाली। तो भाई अब वो ही नहीं है, लोग ही नहीं है, तो फिर बिरयानी कौन खाएगा? इसी तरह से डेटा भी है, इंफॉर्मेशन भी है, सब कुछ है, लोग ही नहीं है, तो फिर वो डेटा किस काम का, इंफॉर्मेशन किस काम की? मतलब पहले तो डेटा ही जनरेट नहीं होगा, क्योंकि डेटा तो इंसान ही देगा ना, कंप्यूटर को कंप्यूटर खुद तो काम नहीं करता ना, कंप्यूटर रात में खुद ब खुद आपके लिए ऐसे तो नहीं लिख देता, कंप्यूटर खुद ब खुद रात में आपके लिए गेम के चार पांच लेवल तो आगे पार नहीं कर देता ना। कोई ऐसा सॉफ्टवेयर बनाए जो कि आपके पाँच छः लेवल पार कर देगा कंप्यूटर के बगैर आपका गेम खेले। तो जब तक आप आप ही नहीं हो तो ना बिरयानी बनेगी, ना बिरयानी खाई जाएगी, और बन भी गई तो भी नहीं खाई खाई जाएगी। तो आप इंपॉर्टेंट हो, यहाँ बताना ये था आप सबसे इंपॉर्टेंट हो। फॉर एग्जाम्पल मैं वीडियो बना रहा हूँ, अगर आप लोग ना हो तो मैं वीडियो क्यों अपलोड करूँगा? लेकिन अगर दो तीन लोग भी हैं, हज़ारों लाखों हैं वो अलग है, लेकिन दो तीन लोग भी हैं, ये अल्लाह का शुक्र है कि हज़ारों लाखों लोग देख रहे हैं, लेकिन अगर मेरे सामने दो तीन लोग भी हैं जो कि इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरा दिल करेगा अपलोड करूँगा। तो इसी तरह से अगर डेटा है, इंफॉर्मेशन है, सब कुछ है, लेकिन आप नहीं है तो बेकार है। आपका होना सबसे ज़रूरी है, ठीक है। तो सी बी आई एस यानी कंप्यूटर बेस्ड information system में जो कंपोनेंट्स हैं वो जब भी काम करेंगे जब आप होंगे, ठीक है। तो चलो भाई यहाँ पर ये टॉपिक ख़त्म हुआ। अब एक चीज़ यहाँ पर और देखते हुए जाओ, अगर ग्रुप में ऐड होना हो ना तो यहाँ पर फीस मैं पहले हर वीडियो में नहीं बताता था, लेकिन फिर बच्चे बार बार मुझे मैसेज करते हैं तरीक़ेकार क्या है, तो इसलिए हर वीडियो में बता रहा हूँ। देखो भाई मेरे हिसाब से डेढ़ हज़ार रुपये फ़ीस बहुत कम है, इतनी फ़ीस कोई भी नहीं ले रहा है, तो ये कम से कम फ़ीस है, ठीक है। सालाना है, महाना भी नहीं है, एक ही बार पे, पे करनी है आपने। बेशक डेढ़ हज़ार रुपये एक नंबर है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये कुछ भी नहीं है, ये है, लेकिन इस काम के लिए पूरे साल के लिए मुनासिब है, ये कह रहा हूँ, ये बताना चाह रहा हूँ। इसमें नोट्स तमाम सब्जेक्ट के, गैस पेपर तमाम सब्जेक्ट के, मॉडल पेपर तमाम सब्जेक्ट के, नोट्स हमारे खुद के लिखे हुए होंगे, याद रखिएगा। क्योंकि इसको लिखने के लिए भी ना कम से कम जो एक नोट्स सबसे जो हम एक नोट्स लिखवाते हैं ना, एवरेज बताऊँ तो पच्चीस हज़ार रुपये का एक सब्जेक्ट का नोट्स पड़ता है मुझे खुद, ठीक है। और फिर कुछ ऐसे भी नोट्स होते हैं जो महाना पे किया जाता है जिन्हें, ठीक है। अच्छा, लेक्चर इंग्लिश के, मैथमेटिक्स के, फिजिक्स के, अच्छा इसके साथ मॉडल पेपर, गैस पेपर, इनके सॉल्व और बुक के पीडीएफ, प्रैक्टिकल बुक के पीडीएफ और तमाम चीज़ें मिलेंगी। सिर्फ नोट्स चाहिए तो 500 फीस है, ठीक है। इजी पैसा नंबर आ रहा होगा, इजी पैसा कर देना, मैं इंशाल्लाह आपको जो है वो नोट्स आपके नंबर पे सेंड कर दूंगा। तो I hope मेरी बात समझ में आ गई होगी। अब इसके बाद 18.3 कर।